Hello friends, welcome to my channel. तो आज संडे है और कल मैंने यहाँ पे kurti बना ली है और आज मैं आपको kurti दिखा देती हूँ और इसका वीडियो जो है पूरा वीडियो आप देख लो, बहुत ही अच्छा है। और ये जो kurti है वो वी नेक वाली है और उसके ऊपर मैंने कॉलर लगाई है, बहुत ही अच्छी लग रही है। और ये बनाने में भी बहुत इजी है और बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पे मैंने स्टिच किया है और बताया भी है। तो आपको कैसा लगता है वीडियो आप देख लो और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि एक बार आप ये kurti देख लो। तो चलो मैं दिखा देती हूँ आपको ये kurti. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो kurti है बहुत ही अच्छे से इसका नेक जो है ये वी नेक में मैंने इस तरह से बनाया है, ये बॉर्डर लगाई हुई है इसकी बॉर्डर, और स्लीव्स पे भी यहाँ पे इस तरह से बॉर्डर आई है। और नीचे की तरफ हम देखेंगे तो नीचे भी मैंने यहाँ पे बॉर्डर लगाई है। तो इसका लेंथ जो है वो लेंथ भी बहुत ही अच्छे से लेंथ आया है और ये बहुत ही अच्छी लग रही है। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताओ। और अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब करो और आपकी फ्रेंड के साथ इसे शेयर करो और वीडियो एंड तक ज़रूर देखो और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Hello friends, welcome to my channel. तो आज की वीडियो में हम यहाँ पे बनाएंगे वीनेक वाली kurti. तो इसके लिए मैंने जो फैब्रिक लिया है वो फोर फोल्ड करके यहाँ पे मैंने रख दिया है और ऊपर की साइड पे ये ऑन फोल्ड है। तो इसकी हाइट जो है वो 42 है, तो यहाँ पे मैंने 42 पे मार्क कर दिया है। और इसका वेस्ट का हाइट 14.5 है और हिप का जो हाइट है वो 21 पे है। तो यहाँ पे मैंने 21 पे मार्क कर दिया है। तो उसके बाद हम ऊपर की तरफ शोल्डर का मेजरमेंट डालेंगे। तो शोल्डर 7.5 है और जितना शोल्डर है उतना ही आर्म होल यहाँ पे 7.5 है। और चेस्ट जो है यहाँ पे 36 है, उसको 4 से डिवाइडिंग करने के बाद 9 आ जाएगा, उसमें प्लस टू हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। तो इस तरह से 11 पे मैंने मार्क किया है। अब वेस्ट के लिए यहाँ पे 8.5 लिया है और प्लस टू करके मैंने 10.5 पे मार्क किया है। यहाँ पे वेस्ट जो है वो 34 है। फिर हिप के लिए हमने हिप यहाँ पे 40 है तो उसमें 4 से डिवाइडिंग करेंगे तो 10 आ जाएगा, प्लस टू इंच करके मैंने 12 पे मार्क किया है। अब हम ये सारे पॉइंट इस तरह से ज्वाइन करेंगे। तो नीचे भी हमने 42 पे जहाँ पे हमने मार्क किया था वो लाइन सीधी ड्रॉ करेंगे और इस तरह से यहाँ पे ये kurti का शेप दे देते हैं।
तो यहाँ पे हम ऊपर से थ्री इंच का मार्क करेंगे और यहाँ पे सेंटर से हम इसको इस तरह से जॉइंट करके ले लेंगे। अब हम जहाँ पे बचा हुआ फैब्रिक है उसको भी हम राउंड शेप में दे सकते हैं। आर्म होल के लिए मैंने डेढ़ इंच का गैप रखा है और इसको राउंड शेप दे दिया है। और यहाँ पे आधा इंच का मार्क करेंगे डाउन का और ये लाइन सीधा ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे पौन इंच का मार्क करके हम अंदर वाला आर्म होल करेंगे। और ये जो बचा हुआ नीचे का फैब्रिक था उसको हम इस तरह से बाहर से भी थोड़ा शेप लेके इसको अंदर ले लेते हैं, यानी कि kurti का घेर ज़्यादा हो जाएगा। अब हम यहाँ पे स्लीव्स की cutting करेंगे। तो इस तरह से जो आर्म होल के बाद हमारा फैब्रिक बचा है, वहाँ पे मैंने जितनी हाइट आती है उतनी हाइट यहाँ पे डाल दी है। तो फोर्टीन पे मैंने हाइट रखी है और ऊपर से थ्री इंच पे एक मार्क किया है और वो लाइन सीधा हमने लाइन पे हमने सेवन पॉइंट फाइव और प्लस टू डेढ़ इंच करके नाइन इंच पे मार्क किया है। अब यहाँ पे हम थ्री पॉइंट फाइव पे एक मार्क करेंगे और वो लाइन ऊपर ज्वाइन करेंगे इस तरह से और उसमें दो इस तरह से लाइन मार के हम इसको फ़िश का शेप दे देंगे। तो ये सेवन पॉइंट फाइव और डेढ़ इंच का मैंने मार्क कर दिया है। अब इसको इस तरह से फ़िश का शेप देना है हमें यहाँ पे। तो यहाँ पे इस तरह से हमारा स्लीव्स का शेप हो गया है। अब नीचे हम राउंड का मार्क करेंगे तो राउंड यहाँ पे 5.5 प्लस टू इंच यानी कि 7.5 हो गया है। तो इस तरह से ये स्लीव्स का मार्क हो गया है। अब इसको हम कट करके निकाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करो ताकि आने वाले वीडियो आपको जल्दी मिल जाएंगे। और आप stitching के बारे में कुछ भी इंक्वायरी करना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताओ। और आपको ये मेरा वीडियो कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताओ और आपके फ्रेंड के साथ इसे शेयर करो। तो ये पूरा kurti का हम cutting कर चुके हैं। अब हम स्लीव्स भी यहाँ पे कट करके निकाल देते हैं। अब स्लीव्स कट होने के बाद इसका अंदर वाला आर्म होल हम कट करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे मैंने जो बॉर्डर बची है बॉर्डर निकाली है और अंदर वाला आर्म होल भी मैंने kurti का कट करके ले लिया है। अब यहाँ पे हमने जो मेन फैब्रिक है फ्रंट और बैक उसको मैंने यहाँ पे अस्तर लगा के जॉइन कर लिया है। नीचे की तरफ फ्रंट पार्ट में मैंने बॉर्डर लगा दी है। अब हम नेक की cutting करेंगे। तो फ्रंट नेक के लिए 3.5 का मार्क किया है मैंने और उसका डीप जो है वो 8 इंच पे रखा है और इस तरह से वी का शेप हमें देना है। यहाँ से आधा इंच का मार्क करेंगे।
तो इस तरह से ये वी शेप हो जाएगा और इसको हम अब कट करके निकाल देंगे। यहाँ पे हम कॉलर बिठाने वाले हैं। बहुत ही ये अच्छा लगता है kurti, तो आप ज़रूर ट्राई करो। बहुत ही इजी है तरीका इसका बनाने का। अब हम बैक में भी थ्री पॉइंट फाइव इंच का मार्क करेंगे और यहाँ पे पौना इंच का मार्क करेंगे। तो इस तरह से राउंड शेप दे के इसको कट करना है। बैक में हमें ज़्यादा नेक कट नहीं करना है। अब इस तरह से हम शोल्डर जॉइन करके ले लेंगे। यहाँ पे मैंने बैक के ऊपर फ्रंट इस तरह से रख के मैंने शोल्डर जॉइन करके ले ली है। अब हम इसका नेक बनाने वाले हैं। तो इस तरह से इसको रख के हम पूरा माप करके लेते हैं। तो मेजर करने के बाद यहाँ ग्यारह पॉइंट फाइव आया है। तो यहाँ पे मैंने जो बेल्ट लिया है तो ये जो है वो फोर्टीन इंच का है। तो हमें एक्स्ट्रा रखने के लिए यहाँ पे मैंने फोर्टीन इंच पे लिया है और इसकी विड्थ जो है वो थ्री इंच की है। और यहाँ पे बॉर्डर ही मैं नेक पे लगा, लगाने वाली हूँ। इस तरह से फोल्ड करके हम लगाएंगे। नेक पे हम नीचे की तरफ इस तरह से नॉच लगा देंगे। दो दो नॉच लगाने के बाद यहाँ से हम इस तरह से इसको राउंड शेप में लगाकर इसको स्टिच करेंगे। तो मशीन पे हम देख लेते हैं इसकी स्टिचिंग। तो यहाँ पे इस तरह से इसको रखना है और नीचे की तरफ आप देख सकते हो थोड़ा सा मैंने फैब्रिक छोड़ा है, फैब्रिक यानी कि हमारा बेल्ट। तो इस तरह से इसको रख के हम इसको स्टिच मार ले लेंगे। इसके ऊपर सिलाई जो लगानी है वो स्ट्रेट में ही आएगी, इसमें कुछ आपको ये करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे भी इस तरह से बस घुमाना है और हल्का सा यहाँ पे राउंड में आ जाएगा तो वो हो जाता है, स्टिचिंग में आ जाता है। तो इस तरह से पूरा हमें यहाँ पे लगा कर लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है मेरा जो मैंने बॉर्डर लगाई है इसीलिए मुझे यहाँ पे कैनवस लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप प्लेन वाले फैब्रिक से कर रहे हो तो आपको यहाँ पे कैनवस अंदर लगाने की ज़रूरत है, यानी कि जो आप बेल्ट लगाने वाले हैं उसके अंदर कैनवस आना चाहिए। तो यहाँ पे ड्रेस का बॉर्डर था इसलिए मैंने बॉर्डर लगाया है। बॉर्डर लुक भी अच्छा करता है और ये हेवी होने के वजह से ये प्रॉपर बैठ जाता है। अगर आपका फैब्रिक थोड़ा पतला है, प्लेन कॉटन वाला है, तो आप उसके अंदर यहाँ पे कैनवस लगा सकते हो। तो इस तरह से ये स्टिच हो गया है। अब ये निकाल कर हमें ये दोनों पार्ट जो है can belt के, इसको इस तरह से अंदर फोल्ड करेंगे हम। अंदर डालने के बाद ये इस तरह से दिखेगा और इसको फिर हम स्टिच करेंगे। तो इसको अंदर से स्टिच करना है हमें, तो इस तरह से आपको देखना है और फिर यहाँ पे हम इसको स्टिच करेंगे। तो नीचे वाला पार्ट भी यहाँ पे बराबर स्टिच हो जाएगा। तो इस तरह से अब ये दिख रहा है। अब ऊपर से हम इसको स्टिच करके ले लेते हैं। ऊपर से पूरा यहाँ पे स्टिचिंग लगानी है पूरे नेक पे। तो फाइनल ये नेक बन के रेडी हो गया है। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब हम यहाँ पे स्लीव जॉइन कर लेते हैं। तो इस तरह से हमें स्लीव्स को जॉइन करके लेना है। तो यहाँ पे मेरे दोनों तरफ के स्लीव जॉइन करके हो गए हैं। अब हम इसको इस तरह से रख के इसको फाइनल फिटिंग दे देंगे। यहाँ पे जितना हमने टू इंच एक्स्ट्रा रखा था उतना हम यहाँ पे मार्क करके ले लेंगे और नीचे की तरफ घेर ज़्यादा रखना है, इसीलिए मैंने बस आधा इंच का ही नीचे की तरफ रखा है और इसको अब हम स्टिच करके ले लेते हैं। तो दोनों तरफ से हमें स्टिच करके लेना है। तो फाइनली ये ड्रेस बन के रेडी हो गया है। तो आप देख सकते हो ये कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही अच्छा ड्रेस लग रहा है और पहनने के बाद तो ये बहुत अच्छा लगेगा। ये मेरे क्लाइंट का ड्रेस है और जब पहनने के बाद इसका मैं रील्स आपको इंस्टा पे मिल जाएगा। Thank you.